हरियाणा में अमेरिका जाने का जो चलन है वो बढ़ता जा रहा है। कोरोना के बाद तो एक बाढ़ सी आ गई है कि है कि हर बच्चा विदेश जाना चाहता है। आज से चार साल पाँच साल पहले शहरों में जो बड़े गांव हैं कस्बों में जो कोचिंग सेंटर होते थे उन सब कोचिंग सेंटरों ने इमिग्रेशन की जगह ले ली है। अब वहाँ जो कंपटीशन जो नौकरियों के लिए बच्चे तैयारी करते थे उनकी जगह है जो इमिग्रेशन के दफ्तर खुल गए हैं और उसका असर ये है कि बच्चे विदेश जा रहे हैं और वहाँ से डॉलर भेज रहे हैं और उस डॉलर से हमारे गांव की अर्थव्यवस्था तस्वीर कैसे बदल रही है उसकी एक बानगी दिखाते हैं। मैं कैमरामैन साथियों को कहूँगा कि एक बार ये कोठी दिखाए और ये कोठी नहीं पूरा महल एक बंगला बन रहा है और करोड़ों रुपए का ये बंगला तैयार होने जा रहा है। पिछले तीन साल से यहाँ इसमें मजदूर कारीगर काम पे लगे हुए हैं और अभी एक साल इसके तैयार होने में और लगेगा। मेरे साथ सुलेंद्र जी हैं और इनसे बात करेंगे इस पूरे प्रोजेक्ट के बारे में। जी सुलेंद्र जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
जी पहले तो ये बताओ ये जो कोठी है ये आपके साले साहब की है?
यहाँ ये रिलेटिव है सर। जी।
रिलेटिव है आपके ना? ये अमेरिका गए हुए हैं दोनों?
अमेरिका में है दोनों अभी फ़िलहाल।
आ, कितने साल पहले गए थे ये?
इनको चार साल हो गए सर तकरीबन यहाँ से।
चार साल हो गए।
हाँ जी।
वहाँ क्या कारोबार है इनका?
अपना ट्रांसपोर्ट है, ट्राले है।
अच्छा खुद का?
हाँ खुद का एक ट्रांसपोर्ट किया हुआ अपना।
चार साल में ही अपना बिजनेस खड़ा कर लिया।
बिजनेस। हाँ उन्होंने दोनों ने अच्छा काम किया है, बड़े वाले ने काफ़ी साथ दिया तो अपना ट्रांसपोर्ट अभी यात्री ट्रांसपोर्ट चल रहा है।
हम्म ठीक है।
तो उस
कितने कितने ट्रक हैं इन लोगों के पास अभी वहाँ?
पांच ट्रक अभी इनके पास।
पांच ट्रक हैं।
हाँ जी हाँ जी।
ओके और अभी ये जो कोठी है महल है कितने एक एकड़ में बन रहा है ये?
हाँ ये आधे एकड़ में है और ज़मीन अपनी थी, उसके बाद इन्होंने इधर से वो बनाया इसका मैप और शुरू किया है काम।
हाँ। ओके तो ये जो पूरा आर्किटेक्ट है आपने कहा इंडिया से हायर किया है विदेश से किया है?
नहीं, ये आर्किटेक्ट पानीपत से है, पवन कुमार लाकड़ा जी।
ओके ठीक है।
तो उन्होंने डिज़ाइन दिया है और काम शुरू हुआ तो काफ़ी टाइम हो गया काम चलते हुए, तकरीबन दो साल।
हम्म ओके कितना कितना का प्रोजेक्ट है ये थोड़ा खर्चा बताओगे इस पर?
प्रोजेक्ट तो उन्होंने कम ही कुछ बताया था, वन पॉइंट फाइव मतलब डेढ़ करोड़ रुपये समथिंग बताया था कि लग जाएगा, बाकी ज़्यादा ही लगेगा इस पर।
ज़्यादा लगेगा।
हाँ जी।
अब मुझे लग रहा है कि ये दो करोड़ से ज़्यादा में तैयार हो गई है।
हाँ दो करोड़ रुपये तक तकरीबन समथिंग लग ही जाएगा इस पर
ठीक है। और मैंने देखा इस गांव में इस तरह की और भी कई कोठियां हैं और ये सारे अमेरिका के डॉलर की चमक है।
हाँ इस गांव से काफ़ी लड़के बाहर हैं और जा ही रहे हैं लगातार।
ठीक। लगातार जा रहे हैं,
हाँ जा रहे हैं, काफ़ी अभी बनाई है उन्होंने भी, अभी चल रहा है इनका काम भी काफ़ी रोटियों को।
हाँ ठीक है। तो ये बताओ जैसे वहाँ बच्चे जा रहे हैं आपको तो सारा अनुभव है आप ये सारा काम देख रहे हो वहाँ कितनी कमाई धमाई कितना पैसा भेज रहे हैं महीने में साल भर में कितनी कमाई हो जाती है?
अच्छा है इनकम, अगर सोर्स अगर अच्छा काम चलता रहे, ट्रांसपोर्ट अच्छी चलते रहे उनको तो ठीक है, इनकम का अच्छी अच्छी सोर्स है उनका और अच्छा काम करते हैं, बढ़िया दिल लगा के करे, मेहनत करे तो बंदा कुछ भी कर सकता है, पूरे परिवार को अकेला संभाल सकता है ये है।
हाँ। अच्छा नहीं थोड़ा अमाउंट में बताओ कै लाख रुपए महीना कितना साल का?
हाँ और नेक्स्ट ये तो कुछ पॉसिबल नहीं हो तो उन पर डिपेंड करता है कि, कि हाँ भाई कितना बंदा कितनी मेहनत कर रहा है और मेहनत का फल उनको मिल रहा है।
ठीक। ओके।
ये जी।
नहीं, फिर भी चार लाख, पाँच लाख छः लाख इतना कमा लेते होंगे?
हाँ, चार साढ़े चार लाख रुपये समथिंग आ जाता है महीने।
चार, साढ़े चार लाख रुपए एक महीने का कमा लेते हैं।
इतना है जी।
अच्छा वहाँ रहने का खर्चा क्या कुछ रहता है?
रहने का तो उधर डिपेंड करता है कि हाँ बंदा अपना घर लेके रह रहा है कि कैसे रह रहा है, रेंट पे रह रहा है, ये है।
हाँ खर्चा फिर भी मान लिया रेंट पे रहता है।
हाँ, तकरीबन उनका खर्चा भी है खुद का, डेढ़ दो लाख रुपये उनका खर्चा भी हो जाता है।
ओके, यानी कि दो ढाई लाख रुपए बचा लेते हैं।
हाँ जी।
ठीक है, ये तो मैं अंदर से हमने देखे थे, बहुत बड़े बड़े बाथरूम हैं और किचन है और ऊपर से पूरा एक आलीशान बंगला है।
बस बंगला तो क्या कह सकते हैं, लेकिन अपने रहने के लिए उन्होंने दोनों भाइयों के लिए घर बनाए हैं, अच्छा है, सभी पसंद ही करते हैं, तभी कहते हैं कि हाँ अच्छा है, आपने अच्छा बनाया है।
ठीक है ठीक है। अच्छा उन्होंने वहाँ अमेरिका में पीआर मिल गई उनको?
नहीं अभी नहीं मिली है, अभी आगे अगले साल में कोरोना की वजह से दो साल उनकी लगी नहीं डेट, और अगले साल के पता हो भी जाए पक्का हो।
अग, अगले साल हो जाएगी।
हाँ पूरे चांस है सौ परसेंट पक्का होने का, हो जाएंगे।
ठीक है तो अभी वहाँ जाने के बाद वो आए नहीं है अभी तक।
अभी तक तो नहीं आए हैं।
ठीक है, क्योंकि पीआर मिलने के बाद ही वापसी हो पाएगी।
हाँ पीआर मिलने के बाद ही आएंगे। हाँ पहले भी आ जाएगा तो फिर दोबारा जा नहीं पाएंगे ना, बात ये जी हाँ जी।
ओके ओके, ठीक है, दोबारा जा नहीं पाएंगे। ठीक है, ओके। तो यहाँ गांव में आपने देखे, इस गांव में बड़ा असर है इसका, विदेश जाने का बड़ा चलन है, जुनून है।
इस गांव के कम कम से कम भी इस गांव के पचास से साठ लड़के बाहर हैं फिलहाल।
हाँ, पचास से साठ नहीं, सात सौ आठ सौ।
सात सौ आठ सौ तो नहीं है कह सकते, फिर भी कम से कम भी बहुत सारे लड़के चले गए हैं और एक क्रेज चला हुआ है कि हाँ भाई बाहर ही जाना है, और जुनून है एक पैसा कमाने का उनमें जुनून, नए यंग ज़्यादा लड़के हैं जो यंग में बहुत ज़्यादा जुनून है पैसे कमाने का।
हाँ हाँ, और बहुत सारे तो ज़मीन बेच के भी जा रहे हैं यहाँ, मैंने सुना है।
हाँ किसी का अगर है तो पीछे का किसी का बैकअप फाइनेंशियल ठीक है तो ठीक है, और जिसका नहीं है तो वो ऑप्शन है, कुछ भी चुने, ऑप्शन उनके पास है।
हम्म, ठीक है, ओके। ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये था कि जो बच्चे विदेश जा रहे हैं और उसके बाद जो वहाँ कमाई करके यहाँ पैसा भेज रहे हैं, उससे हमारे गांव की तस्वीर कितनी बदल रही है। आप जिन गांव के बच्चे विदेश जा रहे हैं वहाँ देखेंगे कि बड़ी-बड़ी कोठियाँ बनी हुई हैं, महंगी-महंगी गाड़ियाँ वहाँ हैं, लेकिन एक समस्या ये है कि वहाँ गांव में यूथ नहीं है, यूथ बिल्कुल खाली हो गए हैं। घरों में अब बड़े बुजुर्ग हैं, जो बीच की पीढ़ी है वो बिल्कुल ख़त्म है। अभी मैं डाठत गांव की गलियों में घूम रहा था तो 20 से 35 साल के जो यंग बच्चे हैं वो बिल्कुल नहीं दिखे। जो दिखे तो सिर्फ वो जो कि ऑलरेडी नौकरी पर लगे हुए हैं, कहीं सेट हैं, काम कर रहे हैं। बेरोज़गार जो भी बच्चा है उसको या तो यहाँ काम ढूंढता है, काम नहीं मिलता तो सीधा विदेश चला जाता है।
विदेश चला जाता है हाँ।
ऐसा ही है ना?
बाहर हाँ ऑप्शन उनके पास यही है कि यहाँ नौकरी नहीं मिले, जॉब नहीं मिले तो बाहर जाओ और पैसा कमाने के लिए बाहर जाना सबसे बड़ा ऑप्शन यही है।
पैसा।
हाँ
अच्छा ये बताओ, जैसे ये जो बच्चे डोंकी से जाते हैं, खतरा तो रहता है,
उसमें है कि अगर आपको सेफ है भेजने वाला तो सही है, डिपेंड करना नहीं तो काफ़ी काफ़ी बच्चे हैं बहुत ठीक ठाक गए हैं, बहुत बढ़िया है और पहुँचे भी।
एजेंट के ऊपर काफ़ी निर्भर है, हैं?
हाँ डिपेंड करता है कि उनको भेजने वाला एजेंट कैसा है या कुछ भी है।
ठीक है
और काफ़ी सेफ भी गए हैं लड़के बहुत सारे, ऐसा कोई अभी तक तो चांस ऐसा कुछ हुआ नहीं किसी को कोई प्रॉब्लम आई है बच्चे को, नहीं तो बाकी ठीक है सब बढ़िया।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। आप जाएं तो कोशिश तो ये करें कि सबसे सेफ तो रहता है स्टडी वीज़ा।
और उसके बाद मान लिया आप donkey की तरफ जाएं, हम इसके लिए प्रोत्साहित नहीं करते, लेकिन फिर भी सेफ तरीके से जाएं, सबसे आसान और सरल तरीका तो स्टडी वीज़ा का है।
नहीं करते हैं जी सर, ये है।
ऐसा ही है ना? कम
पर डायरेक्टली अमेरिका का डायरेक्टली वीज़ा किसी को नहीं मिल पाता तो वो बच्चों के पास ऑप्शन ये है कि हाँ भाई वो जाएं, हाँ तब वो जाएं।
हाँ वो तब तब वो donkey लगाते हैं ना।
ये है सर।
यस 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 लेकिन अब क्या करें, सब बच्चा पढ़ने वाला नहीं है तो मजबूरी में फिर उसको donkey लगानी पड़ रही है, क्योंकि इंटरव्यू पास होना, आइल्स पीटी स्कोर नहीं मिलता है।
बिल्कुल। काफ़ी हाँ आइलेट्स करने के बाद बॉन्ड आना, बॉन्ड आने के बाद फिर जाना, वो सबके लिए तो पॉसिबल है नहीं है।
हाँ पॉसिबल नहीं है,
तो दूसरा जो रास्ता है जैसे भी बंदा चुनना चाहे तो वो कर सकता है।
कर सकता है। हम जींद जिले के गांव डाठत में हैं। आप मेरे साथ बने रहिए। इस तरह की बहुत सारी वीडियो जो विदेश का असर है, विदेश कैसे जाएं, वहां जाने के बाद किस तरह से अपने गांव की तस्वीर बदल रहे हैं, सब चीज़ें हर पहलू पर हम बात करते रहेंगे। मैं आपका दोस्त करमपाल, धन्यवाद। धन्यवाद सुलेंद्र जी, नमस्कार।
Thank you sir, thank you.